जेजीपी के रास्चे अध्यक्ष चुटाला ने बड़ा वयान दिया है उन्होंने कहा कि किसी के इस्तीफे देने से हल नहीं निकलता है तो डिप्टी सी एम दुश्यंत का इस्तीफा मेरी जेप में अगर किसान अंदोलन का हल निकलता हो तो अभी इस्तीफा देता हूँ दुश्यंत के इस्तीफे से किसान अंदोलन का कोई हल नहीं निकलेगा बता दे कि वह आज चिंडिगड में पतरकारों से रूबरू हो रहे थे मीडिया से रूबरू होते हुए उन्होंने कहा कि केंदर सरकार ने क्रिशी कानून बनाए हैं केंदर सरकार ही कोई हल निकाल सकती है उन्होंने कहा कि क्रिशी कानून को लेकर कई बार किसानों और सरकार की चर्चा हुई है अगर उसके बाद भी संतुस्ची नहीं होती है तो इस बात का कोई समाधान नहीं है उन्होंने कहा कि किसी बात पर अड़े रहने से समाधान नहीं होता है पत्रकारों के प्रशन का जवाब देते हुए कहा कि प्रधान मंत्री ने अपने भाशन में स्वयम कहा है कि किसान बातचित के लिए आए ताकि समाधान निकले। उन्होंने कहा कि समाधान तो तब होते जब थोड़ा बहुत जुकाव आपकी और से और थोड़ा बहुत जुकाव मेरी और से हो देखिए एक विशेश रिपोर्ट मैं तो पहले दिन से इस बात का पक्सदर रहा हूँ कि कोई भी समश्या का निजात तो बातचीत के जरिये ही होता है और बातचीत में दोनों तरफ से अगर कोई जुकने का या एक स्टेप वापिस लेने का काम करे तब ही बात बंगती है अब किसान जिस मुद्दे को लेकर के अंदोलन रत हुए थे उन इश्यूज के बारे में बार बार हर चर्चा के बाद भी बात हुई है मीडिया में भी आई है डिटेल सारी एगरीकल्चर मनिस्टर ने पंप्लेंट्स के जरिये अखवारों के जरिये सारी दी है प्राइमनिस्टर ने हाउस में खड़े होकर के कह दिया अब उसके बाब जूद भी अगर संतुष्टी नहीं होती है तो इस चीज का समाधान तो अब क्या हो सकता है अब बात तो सरकार में कहा है अपनी स्पीच में दोनों हाउसे में कि जिन चीजों पर अब्यक्शन है उनका हम समाधान करने के लिए तयार है तो यह बात चीज के लिए जाएं बैठ करके बात करें ताकि समाधान निकले लोगों को उन समस्याओं से निजात मिले अने बताया ना कि आप किसी बात के लिए आप बाजी दोह करके बैठ जाओ तो उससे समाधान भी हुआ करते हैं समाधाम तो तब होते हैं, जब थोड़ा बहुत जुकाव आपकी तरफ से हो, थोड़ा बहुत मेरी तरफ से. जब थोड़ा बहुत मेरी तरफ से.